है नमस्कार और मंडे 16 जून आपका स्वागत है और आप में से कई लोग मेरी वीडियो को बहुत पसंद करते हैं ठैक्स लॉट और जैसे मैं हमेशा क्याता हूं कि हम सरफ इंडिया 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 अब्रॉड भी है और शायद मैं को सच बता हूं तो 2015-16-17 में हम बहुत बहुत कम वीडियो देखेंगे पिछले छे मेने साल दू साल में उसकी वज़ा थी यह गजजट तो यह आपको भी हल्प होगी आप हमारे तुरू भार जाएं कि शोर के तुरू भार जाएं और यह भी मुझे सला लेना चाहिए जैनुन की मुझे भार जाना चाहिए गिनी को एडमिशन नहीं करा ब्रॉड का और अब 24 में जब थोड़ी क्राइल्टी मिली है तो हम करने लगे हैं या ओफर करने लगे हैं तो अठार नवंबर 2021 से बहुत बड़ा दिन था जिस दिन यह एनमसी ने गैजट निकाला मैंने आपके लिए खोल के रखा हुआ है देशे अठार नवंबर 2021 से बात भी करते हैं तो मैं उनको यह बताता हूं कि इस दिन यह आया कि जब हम भार पढ़ने उससे पहले पता क्या था बस आप बहार जाए कोई भी कॉलिज हो कोई डूरेशन हो बस वह डबलू होना चाहिए वापस आई एफम जी का पेपर दीजिए और मैं मैं बच्चों को समझाता हूं कि 2018 से पहले तो नीट कॉलिफाई भी नहीं था तो 2017-16 में तो नीट में या उससे पहले सी प्यूआ करता था आपके दो नंबर आये हैं तो भी आप जा सकते हैं बार एमीबेस करने अठारा में आया नीट वाला रूल जिसने नीट कॉलिफाई वर्ड को लाया गया पहली बार और अठारा नॉमबर 2021 को जी आया इस पांच पेज में कोई खास धाई पेज हिंदी में धाई पेज इंगलिश में तो इंगलिश में चलते हैं मैं जाद उसमें कंफर्टेबल तीन रूल आये थे यह सब तो ठीक है अब इंगलिश में पढ़ा रहे हैं जिसकी विज़ा से बहार जाना काफी दिक्कत हो गई और वो यह था कि इसको देखिए कि सबसे पहले आया कि कम से कम आप इहां पर जा रहे हो आपको सारे चार साल का कॉर्स हो नहीं है इस नॉर्मल कॉर्स तो इसमें कौन दिक्कत में आया उस दिन 2022 में फिलिपीन्स फिलिपीन्स की जो एजुगेशन थी वह पहले ट्वेल्थ के बाद आपको बैचलर आप सब्सक्राइब करता है और यह जाने से पहले मेरी भी फिलिपीन्स थी कोगी डैट वास इंगली स्पीकिंग कंट्री हमें रश्या उच्वे के सब्सक्राइब नहीं लाइंग में सीखनी पड़ती है नेपाल में भी नहीं सीखनी पड़ती बड़ देन नेपाल का बजट ज सब्सक्राइब और फिर आ गया तो भाई अब एमडी जो थी जो फिलिपीज की ऑफिशल कोर्स था वह चार साल गए था तो फिलिपीज 2022 में किसी बच्चे को लेने के लाएक नहीं रहा दूसरा रूल देख्शिया आगया कि आपको वहाँ पर एक साल की इंटर्शिप करनी है इन दा सेम फॉरन मेडिकल इंस्टिटूट राइट अब इसमें दिक्कत यह हो गई कि कई कंट्रीज लेट से मलेशिया जहां पर पहले हम जाते दें मनीपाल मलेशिया में वह नहीं लेकिन कुछ कार्णों से वहां बच्चे जाते थे नंटी वन लैक वन करोड के स्टूडेंट्स मलेशियन एज्जूगेशन लेकि जिनका टागेट रहता था यूसमली वगरा क्लियर करना वह भी अच्वी आउट हो गया अगर आप जूरू को फॉलो करो उसके बाद इंग इस दिक्कत में यह था कि आपको रेजिस्टर्ट विद रिस्पेक्टिव प्रफेश्चिन डॉर्टर बनते हैं तो आपको पता होगा कि फिरा में एक देश में अपनने जा रहे हो उस देश में उस देश के नागरिकों को जो नंबर मिलता है उसी सीक्वेंस में नंबर आपको मिलना चाहिए नाओ यह कंडिशन आते ही समय जिए चाइना खतम चायना और अब इन में से काफी कंट्री ऐसी हैं जो हमारे जो बच्चे जाते हैं उनकी इकनोमिक लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो पिछले दो साल में काफी कंट्रीज ने अपने रूल बदल लिए हमारे लिए इन रूल्स को सटिस्वाई करने के लिए तो रशिया खजाकिस्ता किर्गिस्तान जो फेमस कंट्री जैसे उजबेकिस्तान किर्गिस्तान कजागिस्तान पहले बड़ी चलती थी कि पांस साल में पढ़के वापस आज़ो लेकिन अब तो यह है कि वहां पर पढ़ाई प्लाइंट्रेशिप करनी है अब वह एक है कि अड्वांटेस था वो खत जॉर्जय और बेलारूस में तो रश्या किर्गिस्तान खजागिस्तान होगे जाद अखली है उसके बाद नेपाल ने पर रूल काफी हत्ता मोडिफाई कर रहा है और नेपाल भी अब लाइसेंस देदेगा उसने प्रॉसेस बना दिया है रिसेटली आपने सुना होगा फि से साथ हजार बच्चे इंडिया से जा रहे थे जो कि देखिए वहाँ पर जागे पैसे खच कर रहे थे लेकिन अगर वह हो भी जाए अभी भी है अब दिक्कत क्या है कि उन्होंने भी चार का कॉर्स साल साड़े-चार का कर दिया एक साल के टेंशिप भी देंगे वह लाइ अगर आट साल तो टोटल डूरेशन अन्हों ज्रूस से ज्यादा यह दिए रश्या कर चाहिशन वगरह में भी साथ साल है अगर आप इंडिक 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 शिप करेंगे नेपाल में टोटल काम हमारा सारी से साल में हो रहे सारी साल जमाएक तो नेपाल इस लोएस्ट सारे से साल बंगलादेश एवरिबडी एलस साथ साल जो अपरूट है समय और फिलिपीन्स एजव टुड़ेट विल बिकम एटियर्स फिर से वह लोग कोशिश कर रहे हैं कि इंडिन्स के लिए बीस को भी हटाया जाए अगर ऐसा हो जाता है और वो लाइस से दे रहेते हैं तो फिलिपीन्स विल अगें बिकन मां बिकम माई फेवरेट एंड तो फेवरेट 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 ठीक है तो यह पहली बात आप किसके भी तू जाना चाहते हैं जाहिए हमारे तू आएंगी जैसा मैंने का कि मैं बस समीन होता हम आपको ऐसी ना प्रसेंट किताब है कहां क्या खर्चा हो रहा है इसी तरीके से खजाकिस्तान की इसी तरीके से पाल के सारए कॉलेज देखिए जरूर कोशिश कीजिए हमें फोन करके यह प्रस का पता चल जा बिकिन फिर से बस हम में और और बाकियों में यह फरक है कि हम बात करने के धाइजार अभी भी लेंगे मिलने के 5000 आपको फैदा यह है कि आप हमारे तो जाईए जो कि रिलैबल है आप परोसी के तो जाईए एक बार जब यह प्राइस आप देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यूवा नोट गे सब्सक्राइब काउंसलिंग वेरी थिंग और आपने वीडियो देखा जोगा दो तेन पहले कि गेटिंग अन आप्टीमल सीट इस चैलेंज कि नंबर तीन सो पचास है नंबर तीन सो सतर है गुरू राम राय का टार्गेट है कैसे हम अपनी काउंसलिंग प्लैन करें कि हम आप ने वीडियो बहुत पसंद किया अब रॉड में ऐसा नहीं है अब रॉड में सुनो ट्राइस ऑफ और कंट्री अंद यूनिवर्सिटी वेरी फ्रैंकली दैन इसे वरी स्टेट फॉरवर्ड थिंग आप हमें डॉक्रूमेंट देंगे हम बहार भेजेंगे वहां से पह दोड़ी डिपॉजिट वापस करवाया और फिर हमारा काम तकरीवर्ण खतम हो गया हम आपस पे दोस्त जरूर रहते हैं लेकिन काम के हिसाब से खतम हो गया अब रॉड इसे लॉंग टर्म गेम तो कि आपका जो बच्चा भार जा रहा है वह कर संटन के भरोसे जा रहा है जब फेमस रश्या युक्रेन वार हो गई थी और बच्चे मां फज गए थे तो बच्चे अपने अपने करसंटर्स को फोन कर रहे थे राइट या फिलाल जो आपने किर्गिस्तान में शू सुना उस मौके पे वो जो इस करसंटर्ट के साथ आप भेजने वाले हो क्या वो दस साल से बारा साल से मार्केट में बैठा है क्या उसकी वहां पर वो इज़त वो रेपूटेशन है क्या वह आपका फोन उठाएगा जब आप बहार चली जाओगे छे साल तक उठाएगा तो कि देखिए इसमें जो सर्विस चार्ज लिया है वह तो बहुत नोमिनल लिया अग्याने तो अक्सर बंदा कहते हैं आपके बच्चे की जाने के बाद मेरा काम खतम लेकिन आपके बच्चे को भेजना सारा काम वहां पर करवाना एरपोल्ट पे वहां से पिक अप करवाना कॉलिज लेके जाना हॉस्टल दिलवाना उन सब का कॉडिनेशन डेफिनिटली कि किसी बाद के साथ हम खुज जाते हैं और किसी की साथ हमारा टीम मर जाता है और पहले साल के लिए बात अगले छे साल के रिलेशन की है सब्सक्राइब करते हैं और कोई भी अच्छा करते हैं वह करते हैं तो अच्छे काम होता है पहले तो देखे हैं कहते हैं कि चलो भई फिलिपीन इंगली स्पिक्शिंग कंट्री नेपाल तो हिंदी स्पिकिंग रही है रशीया उच्छान का साथा था जो आपको धोखा ना दे और आपके साथ खड़ा रहे हैं और कभी अगर विब्दा की स्थिति आ जाए तो भी अपने दर से पूरी कोशिश करके आपकी मदद करें ओके आजकल उजबेकिस्तान में ये कंट्री चल रही है ताजखन पैस्ट्रिक मेडिकल इसिटूट है समरखंड है और उसका जो फी स्टक्चर है वो हम भेज देते हैं जरूर आप कंपेर कीजिए किसी और के जाएगा कैसे हो रहे हैं फिर में कहोंगा सेमें कोई सर्विस चार्च 50 जार लेगा को 17 000 बढ़ा हम जैसा बताइए कि अपना चार्च 50 जाल अर्ञार पर घूंधि हैं तो स्टाइट कंसल्ट्राइट कंपनी चुदा इसमें जजदा जरूरी है ओके वर नाइज डे में में विली का वे